चलिए अब हमें एक problem को solve कर लेते हैं। इस problem में हमें यह पूछा है कि producer gas क्या होती है। तो चलिए देखते हैं कि यह क्या होता है। यदि हम carbon को air के presence में heat करते हैं, तो हमें carbon monoxide और nitrogen का एक mixture मिलता है। जिसे हम इस reaction की help से समझ सकते हैं। यहाँ पर बनने वाले प्रोड़क्ट मिक्षर को ही हम प्रोड्यूशर कैस कहते हैं। इस मिक्षर को हम आइरन और स्टील इंड़स्ट्री में एज इंड़स्ट्रियल फ्यूल यूज करते हैं। I hope आप समझ गए होंगे कि प्रोड्यूशर गैस क्या होती है।